नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Padtaal Duniya Bhar Ki. अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कितनी तेजी से बदलाव आता है और कितनी तेजी से नए नए चेहरे पुराने चेहरों को पिछाड़ते हैं, इसकी ताजा मिसाल है United Kingdom, ब्रिटेन, ब्रितानिया। और यहां पर चार साल में चौथे प्रधानमंत्री होने जा रहे हैं Rishi Sunak. और Rishi Sunak को लेकर भारत में बहुत बड़े पैमाने पर खलबली है। लोग दिए जला रहे हैं और लोग क्या-क्या कयास लगा रहे हैं, ट्विटर पे अलग-अलग चीजें ट्रेंड हो रही हैं। लेकिन ये तमाम लोग भूल जा रहे हैं कि चार साल में चौथा प्रधानमंत्री जिस देश में बन रहा है उस देश में कितने बड़े पैमाने पर अस्थिरता है। यह राजनीतिक अस्थिरता इस देश की आर्थिक अस्थिरता से जुड़ी हुई है। वे भूल जा रहे हैं कि Rishi Sunak सिर्फ भारत ही नहीं, केन्या पर भी उनका उतना ही हक है और वह नागरिक ब्रिटेन के हैं। आइए इस पर चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस महाशक्ति की यह स्थिति क्यों है। प्रबीर, हमें दिखाई दे रहा है कि United Kingdom, ब्रिटेन, ब्रितानिया जिसे कहा जाता है, चार साल में चार प्रधानमंत्री, यह बहुत अनोखी चीज है ब्रिटेन जैसे देश के लिए। और उसमें जिस तरह से Rishi Sunak आए हैं, उनका जो भारत से कनेक्शन है, वो सारी चीजें तो हमें सुनाई दे रही हैं, उन पे बहुत चर्चा हो रही है। सवाल बुनियादी है, इतनी अस्थिरता इस देश में क्यों?
बड़ा अच्छा सवाल है इसके लिए, क्योंकि ये बात तो सही है कि ब्रितानिया को एक ज़माने में ये कहा जाता था कि ऐसा एक एम्पायर है जिस पे सूरज नहीं डूबती, तो इतना बड़ा उसका दायरा था। उस वक्त तो पाउंड दुनिया का कहते थे, बे जो करेंसी है दुनिया की, रिजर्व करेंसी पाउंड थी। दूसरे महायुद्ध के बाद उनका सितारा नीचे आया काफ़ी, अमेरिका का सितारा उभर के आया, फिर भी United Kingdom की, ब्रितानिया की एक दुनिया में एक असर था। कैसा असर था कि एक एक्स कॉलोनियल पावर है, बल्कि उनकी कॉलोनीज वर्ल्ड वॉर के बाद भी बरकरार थी, भले
दुनिया में अलग-अलग जगहों पे उन्होंने गुलाम बनाए थे, देशों की गुलामी थी, भारत एक गुलाम देश था।
और वो चला वो चला। हम तो सैतालीस पे आज़ाद हो गए, पाकिस्तान सैतालीस पे आज़ाद हो गए, पर कीनिया से लेकर मलेशिया, इन जगहों पर उनकी एम्पायर तभी भी जारी थी और काफ़ी वक्त लगा ब्रिटानिया के एम्पायर ख़त्म होने में।
जी।
उसके बाद से उनकी एक, उनकी जो आर्थिक संकट धीरे धीरे बढ़ता है कि पाउंड का उस तरह से बोलबाला नहीं रहता जो पहले था।
डॉलर ले लेता है उसकी जगह।
डॉलर उसकी जगह लेता है और पाउंड भी कमज़ोर होता है। पाउंड का ये जो रोल है इसलिए घटता है कि एक देश की आर्थिक जो भार होती है इंटरनेशनली वो होता है कि उत्पादन करता है, पैदा करता है कुछ चीज़ें।
जी।
ये तो आप दिमागी उपज उसकी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, उसके पेटेंट्स काफ़ी है, वो भी विज्ञान के आधार पे उसकी वो स्थापित होता है। तो अगर इन चीज़ों में आपका उस तरह से भूमिका नहीं रहता तो क्या होता है? ब्रिटेन की भूमिका इस वक्त दुनिया में फाइनेंशियल पावर के रूप में है, जितने कहते हैं ना ट्रेजर आइलैंड, जहाँ पर जो काली धन दुनिया की होती है मल्टीनेशनल कंपनीज की भी वहाँ जमा होता है। ब्रितानिया दुनिया में इस पे सबसे आगे है, सबसे ज़्यादा तथाकथित ट्रेजर आइलैंड्स उनके कब्जे में है अभी भी, और उनके फाइनेंशियल एम्पायर जो है उसका जिसका कर्णधार केंद्र बिंदु London है, वहाँ ये उस उससे चालित होता है बैंकों की और भी जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है। तो एक फाइनेंशियल पावर के रूप पे यूके United Kingdom रह गया है। और सबसे ज़्यादा अहमियत इसकी आज की तारीख पे अगर है तो वो ये है कि वो इंश्योरेंस करता है। जब कुछ चीज़ें लेन देन होती है देशों के बीच पे, उसका इंश्योरेंस जो है लॉयड्स करता है। इंटरनेशनल मार्केट्स कुछ है, जैसे मेटल मार्केट है जिसमें सोना भी बिक्री हुई, सोना की भी बिक्री होती है, और भी चीज़ों की बिक्री होती है, उसका मार्केट London मेटल एक्सचेंज है। पर इसमें खुद कोई चीज़ पैदा करने की क्षमता क्या ब्रितान ब्रिटेनिया के पास ब्रितानिया के पास इस वक्त है?
जी।
वो नहीं है।
जी।
और यही कमज़ोरी उसको धीरे धीरे नीचे के तरफ ले जाता था। यूरोप के और भी देश है, जैसे जर्मनी है, वो उत्पादन करता है, फ्रांस है, कुछ चीज़ें पैदा करता है, पर ब्रितानिया को वो भूमिका, United Kingdom को वो भूमिका दुनिया से धीरे धीरे कम होता जा रहा है। वकील पैदा करता, जो बैंक चलाने वाला पैदा करता, फाइनेंशियल चीज़ें करता है, वो पैदा करता है, पर ज्ञान जिसके आधार पे इस वक्त बहुत सारे टेक्नोलॉजी चीज़ें स्थापित होती है, वहाँ उसका इसका इस तरह का भूमिका नहीं है, ना कि उस पर खर्च करते हैं।
हम्म हम्म। जी। तो अभी का जो राजनीतिक संकट है, जैसे हमने देखा कि बोरिस जॉनसन को इस्तीफा देना पड़ा, उसके बाद फिर से पूरी प्रक्रिया हुई, Liz Truss हमारे सामने आई, कुछ दिनों के लिए ही बनी वो, और उन, उन्होंने जिनको हराया था Rishi Sunak, वो अब प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। सब Conservative Party के ही लोग हैं।
ये जो पूरा का पूरा सिलसिला है, मतलब इतने बड़े पैमाने पे राजनीतिक अस्थिरता का होना और जिनको हराया फिर वही प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, तो क्या बुनियादी फर्क है दोनों की नीतियों में? उनको इतनी जल्दी जो इस्तीफा देना पड़ा और ये जो अब दावे से आए, क्योंकि पहला चीज इन्होंने कही, पहली चीज इन्होंने जो पहला दावा किया Rishi Sunak ने, वो ये कि हम स्थिरता लाएंगे, हम शांति लाएंगे। दामों को लेके बहुत बड़ी चिंता है पूरे के पूरे यूरोप में और ब्रिटेन में भी।
मार्केट को शांत करेंगे, जनता को नहीं।
जी।
तो सोच लीजिए, मार्केट सबसे बड़ी चीज इनके लिए क्या है? मार्केट क्या कहता है? मार्केट क्या है? फाइनेंशियल मार्केट्स। तो ये अस्थिरता की शुरुआत अगर आप देखें तो देखेंगे ब्रिटेन, ब्रितानिया के जब पाउंड का असर दुनिया में कम होता है तो उनकी क्राइसिस शुरू होती है। क्यों हो रहा है? मार्गरेट थैचर एक उसका पहला उदाहरण है, जिन्होंने कहा था वर्किंग क्लास की यूनियन ही हमारा प्रॉब्लम है, उसको खत्म कर देंगे हमारा अर्थनीति ठीक हो जाएगा।
हम्म।
सो मार्गरेट थैचर से, जिसको नियो लिबरल पॉलिटिक्स कहते हैं, नियो लिबरल इकोनॉमिक्स है, उसको राजनीतिक ताकत मिलता है। और रोनाल्ड रीगन अमेरिका में, दोनों वर्किंग क्लास से पैसा अमीरों को दिया जाए, टैक्स छूट दिया जाए अमीरों को, ये दोनों चीज कह रहे थे। यूनियंस को तोड़ना है, टैक्स छूट देना है अमीरों को, उससे देश की खुशहाली बढ़ जाएगी, इकोनॉमी बहुत अच्छी हो जाएगी और उसका फायदा सबको ट्रिकल डाउन इफेक्ट की तरफ आएगा।
इफेक्ट में।
नियो लिबरल इकोनॉमिक्स की शुरुआत मार्गरेट थैचर से हुई थी। एक कहा जाता है इतिहास में, first time as a tragedy, second time as a farce. तो मार्गरेट थैचर को कॉपी कर रहे थे बोरिस जॉनसन और Liz Truss. तो इसीलिए Liz Truss के बारे में कह सकते हैं कि सेकंड टाइम मार्गरेट थैचर कोई बनता है तो वो एक कार्टून की तरफ आ गया है।
जी। हम्म। क्योंकि उन्होंने बहुत एक दिलचस्प बात कही, मतलब बहुत ही जिसको लेके सबको अचंभा हुआ। उन्होंने कहा कि हम गरीबों को भी राहत देंगे क्योंकि दाम बहुत बढ़े हुए हैं, तो लोगों को बिजली और बाकी सब में राहत देंगे, लेकिन अमीरों पर भी टैक्स कम करेंगे। तो ये दोनों चीजें उन्होंने दोनों ही दाम एक साथ उन्होंने खेले, जिसको ले जिसके बाद वहां का जो पौंड है वो बैठने लग गया, पैसा बाहर जाने लग गया।
तो देखिए, इसका शुरुआत भी Brexit का डिबेट जो था उससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये सब बोरिस जॉनसन हो, थेरेसा मे हो, पहले की जो प्राइम मिनिस्टर थी Liz Truss हो, सब ब्रेक्सिटर है कि हमारा क्राइसिस इसीलिए है कि हम Brexit यूरोपियन यूनियन के पार्ट है, इंग्लैंड अगर उससे निकल जाएगा तो खुशहाली हो जाएगी। हकीकत है कि वो तो हुआ नहीं, Brexit से उनकी इकोनॉमिक क्राइसिस और भी बढ़ा है। यूरोपियन यूनियन की क्राइसिस है पर यूके के क्राइसिस उससे भी गहरा है। और ख़ास तौर से एक तो पहले कोविड नाइन्टीन का असर रहा है, इसके बाद जो युद्ध शुरू किया जिसमें पूरी तरह से ब्रिटानिया शामिल है कि यूक्रेन में रूस के ऊपर जो सैंक्शंस लगाए, गैस वगैरह बंद किया, उसके फर्टिलाइजर से लेकर उसका गेहूं का जो एक्सपोर्ट होता है उसको बंद करने की कोशिश की।
आप यूक्रेन युद्ध की बात कर रहे हैं।
जो ये इकोनॉमिक वॉर जो रूस पे किया है उस पर यूक्रेन इस, इस युद्ध में पूरी तरह से यूके उसका साथ है। तो ये सब जो है उसका एनर्जी दाम बढ़ाना, बिजली का क्राइसिस पैदा करना, इसके वजह से हुआ है।
जो एक बड़े पैमाने पे वहाँ के नागरिकों में आक्रोश और असंतोष है जिसको लेकर।
तो उस पे Liz Truss का जो कह सकते हैं मैजिकल रियलिज्म का शब्द आपका एक इस्तेमाल होता है लिटरेचर में, तो ये एक मैजिकल न्यू लिबरलिज्म था कि हम दोनों तरफ पैसा देंगे, उस पे हमारा जो एक्सचेकर है, जो हमारा देश का खजाना है, वो और भी कम हो जाएगा, क्योंकि अमीरों को भी पैसा देंगे, गरीबों को भी देंगे, पर उससे मार्केट इतना उछल उछाल आ जाएगा मार्केट में कि सबको जो है फायदा हो जाएगा।
जी। खजाना है। जी।
उसका नतीजा बिल्कुल उल्टा निकला। Rishi Sunak जो डिबेट हुआ था उनके प्राइम मिनिस्टरियल डिबेट में Liz Truss के बारे में कहा था, ये आप नहीं ये करेंगे तो पूरी तरह से मार्केट बैठ जाएगा। तो मार्केट Liz Truss को जवाब दिया, मार, मार्केट जवाब दिया, पाउंड नीचे गया, पेंशन फंड्स की हालत बहुत ख़राब हुई।
और बहुत ही तुरंत ही तुरंत ही बैठ गया।
क्यों हुई इसमें मैं नहीं जा रहा हूँ, पर पेंशन फंड बैंकरप्सी की स्तर पे आ, आ रहे थे। तो मार्ग London के जो कहते हैं रिजर्व बैंक उनकी है, रिजर्व बैंक में वो इंटरवीन किया, ये सब करके लगा कि Liz Truss का कोई समझ नहीं है। और उसका जो एक्सचेकर का जो आ, मंत्री थे वो क्वासी क्वार्टेंग, उसको भी इस्तीफा देना पड़ा।
उन्होंने भी इस्तीफा दिया।
तो पहले तो उसको बलि का बकरा बना दिया था Liz Truss ने। हकीकत तो था कि Liz Truss की पॉलिसी और इनके पॉलिसी बिल्कुल एक थे। तो ये जो हुआ इसके लिए उसको लोगों ने कहा कि आपका अवधि आप छोड़िए, आपका अवधि हो चुका है, अब जाइए अब। और टोरी पार्टी को लगा कि Liz Truss और कुछ दिन रहेंगे तो उसकी अस्तित्व अगले चुनाव में पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे। तो मार्गरेट थैचर का दूसरा शिष्य Rishi Sunak को वापस लाया जाए, कम से कम एक्सचेकर का जब वो देखभाल करता था, कम से कम अतिरिक्त तो ठीक था, वित्त मंत्री वही थे।
क्योंकि पहले वो वित्त मंत्री वही थे बोरिस जॉनसन के समय।
तो इसका कहा कि इसको वापस लाए, चांसलर ऑफ the exchequer को प्राइम मिनिस्टर अब बनाया जाए, और ये जो अभी उसका हंट वो भी एक्चुअली इस पक्ष में है, सुनक इसकी राजनीति करीब मिलती जुलती है, तो इन दोनों को बिठाया जाए तो मार्केट शांत होगा, कम से कम पूंजीपति तो हमारा साथ देगा। ये तो पूंजीपति भी हमारा साथ नहीं दे रहा है। तो ये जो एक तालमेल उन्होंने अभी बैठाया है, इस वक्त देखिए लेबर पार्टी उनसे तीस प्रतिशत आगे है चुनाव की, अगर कल चुनाव होता तो इसमें क्या ये वापस ला पाएंगे टोरी पार्टी को, बहुत प्रश्न चिन्ह है मेरे ख्याल से, बहुत मुश्किल लगता है क्योंकि इतनी इतनी गिरी है।
हम्म। बहुत मुश्किल लगते हैं। हम्म। साख बिल्कुल गिर गई है।
और Brexit से शुरू होता है, आज से नहीं, ये Brexit जब उन्होंने शुरू किया था उससे शुरू होती है।
जी।
तो जो इसका जो मान नीचे गया है, रेखा जो नीचे, ग्राफ जो नीचे गया है, वो इतना उभर के नहीं आ सकता कि तीस प्रतिशत फर्क लेबर पार्टी से कर पाए। लेबर क्या करेगा अलग बात है, पर सवाल है कि ये लार्जर क्राइसिस, आप जो सवाल पूछ रहे थे, ब्रिटानिया के लार्जर क्राइसिस है, वो एक छोटा द्वीप है। आ, उसको वो चीज़ समझना कि मैं दुनिया में एक बहुत बड़ा शेर हूँ, वो उसको छोड़ना पड़ेगा।
हम्म।
छोटा देश है, उस तरह से रहे, ना कि Liz Truss जो कह रही थी हम तो न्यूक्लियर बॉम्ब भी किसी देश में गिरा सकते हैं, हमारी तो ये बटन है हमारे पास, वो बटन के जिक्र कम करे, अपना देश की बात करे, देखे।
काम काम करें और आ, कम से कम जिस तरह से बैठ रहा है उसको कंट्रोल कर पाएँ। यहाँ पर एक जो बहुत अहम चीज़ है इस पूरी चर्चा में, उसमें भारत है, क्योंकि देखिए जैसे ही शुरू हुआ और जैसे ही नाम आ गया कि भाई अब ये बनने जा रहे हैं Rishi Sunak, तो भारत में तमाम मीडिया घरानों की तो छोड़िए ही, जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने अपने अपने दावे शुरू किए, उनको राम के तौर पे, उनकी पत्नी को सीता के तौर पे आदि इत्यादि। यानी भारत का व्यक्ति जो है अब ब्रिटेन से बदला लेने के लिए, इतने साल की गुलामी थी, अब वहाँ पर बैठ गए हैं और इसे एक हिंदुत्व की जीत के तौर पे, मोदी हैं तो मुमकिन है, हैशटैग चलाया जा रहा है। यह सब कुछ अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम पे भारत का रिएक्शन इस तरह से आ रहा है, जैसे आप कहिए अनऑर्गेनाइज्ड मीडिया सेंटर्स के जरिए, क्योंकि यही अवधारणा बनाते हैं, लाखों लोगों तक पहुँचते हैं।
देखिए, अनऑर्गेनाइज्ड है, ये ऑर्गेनाइज्ड है, इस बहस को हम छोड़ देते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता ये अनऑर्गेनाइज्ड था।
जी हाँ, अनऑर्गेनाइज इसलिए कहा क्योंकि उसमें नाम कोई क्लेम नहीं करने आता, लेकिन निश्चित तौर पे वो प्रोड्यूस एक ही जगह से होता है।
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, उसको छोड़ देते, उसको छोड़ देते, अनऑर्गेनाइज्ड है, ऑर्गेनाइज्ड है, पर इस पे कोई दो राय नहीं।
जी।
हमारे आम जनता में एक होता है कि एक भारतीय प्रधानमंत्री बन गया ब्रिटानिया का, एक हिसाब से बदला है उन पे, तो जो भी जो भी कहे, तो ये एक बदला हमने ले लिया, देखो गुलामी का।
हम्म। हिंदू PM हैशटैग चल रहा था कल ट्विटर पे।
सवाल यह है कि कीनिया के ऊपर जितने अत्याचार हुआ था, ओबामा अमेरिका का प्रेसिडेंट होने पे उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा। कीनिया ज्यों कि त्यों हालत में है। तो अगर हम सोचें सुनक हमारा प्राइम मिनिस्टर है, यह गलत फहमी होगी।
पर जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जिस तरह से भारत का, भारत वंशी सुनक को बता रहे हैं, उसी लिहाज से अमेरिका के राष्ट्रपति ओबामा केनिया वंशी थे।
है बिल्कुल, उनके पिता जो है कीनिया के अभी भी उसमें सिटीजन थे।
जी।
तो ये जो चीज़ है तो वो दिखाता है कि अब जब माइग्रेंट बनते हैं, किसी देश में जाते हैं, उसकी सिटीजनशिप लेते हैं, तो आपको और भी जाहिर करना पड़ता कि आप उस देश की नागरिक है और उस देश का हित जो है सबसे आगे रखेंगे, जो प्रेसिडेंट ओबामा ने भी अमेरिका के लिए किया, कीनिया के लिए कुछ नहीं किया, न कि Rishi Sunak हमारे लिए कुछ करने वाले हैं। और गलत फहमी ये भी है कि यूके ब्रितानिया हमारे लिए कुछ कर भी सकती है। इस वक्त तो हमारा इकोनॉमी भी ब्रिटेन की इकोनॉमी से बड़ा है, तो इसीलिए हम सोचे कि हम कुछ कर, हमारा कुछ बढ़ जाएगा, ये बे, बेवकूफ़ी है।
जी। हमारा निवेश बढ़ जाएगा, नौकरी बढ़ जाएगी।
है भी छोटा सा देश अगर सही मायने में देखे, उसका कोई इस तरह से बाहर होना भी नहीं चाहिए। और अगर हकीकत देखें तो ये भी है कि वहाँ उनके जो 700-800 मिलियन पाउंड की उनकी संपत्ति है वहाँ पे, हम्म। उसका भी पैसा जो है इन्फोसिस जैसे आम नारायण,
नारायण मूर्ति जो उनके दामाद, जिनके दामाद हैं वो, जी।
हाँ, उसके जो एक पैसा एक हिस्सा वहाँ पर भी है, तो यहाँ से गया है, वहाँ से अपने आप नहीं बना है। तो मैं समझता हूँ कि ये हमको अच्छा लग सकता है, कहते हैं ना दिल के दिल को बहलाने के लिए अच्छा ख्याल है, पर हकीकत है कि वो यूके का प्रधानमंत्री है और यूके को प्रधान यूके का प्रधानमंत्री साबित करने के लिए अपने आप को हमसे कोई नरम रुख नहीं अपनाएगा, बल्कि उसका ये हमेशा प्रूफ करना पड़ेगा कि मैं वफादार इंग्लैंड का हूँ, यूके का हूँ, मैं वफादार हिंदुस्तान का नहीं हूँ।
दिल को बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है, उनके ऊपर प्रेशर रहेगा।
और अगर गुजरांवाला के आधार पे हम क्लेम करेंगे तो वो तो गए कीनिया से, उनके पेरेंट्स जो है कीनिया से गए हैं, हाँ दादा दादी गए थे, तो उस पर पाकिस्तान का भी हक है, हमारा भी हक है, हिंदू है, इसके बाद कीनिया का हक है, पर हकीकत ये है कि तीनों का हक नहीं है, है तो यूके का प्रधानमंत्री और वो यूके का वफादार होंगे, क्योंकि वही उन्होंने उनकी सिटीजनशिप ली हुई है और वहाँ के आज के प्रधानमंत्री बनेंगे तो यूके का स्वार्थ जो है सबसे आगे रखेंगे, ये मान के चलना चाहिए।
हाँ, क्योंकि इनके दादा यहाँ से गए थे, दादा दादी, हम्म, नागरिक हैं। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, एक बात जो बहुत खुलकर ब्रिटेन का यह संकट, United Kingdom का यह संकट हमें बता रहा है, वह यह कि यूक्रेन युद्ध पूरे यूरोप के लिए बहुत भारी है। जिस तरह का आर्थिक संकट इन तमाम देशों की जनता झेल रही है, जिस तरह से जीना महंगा हुआ है, गैस महंगी हुई है, उससे निपटने के लिए फिलहाल इन देशों के पास न राजनीति है न अर्थनीति है। Rishi Sunak कितना बड़ा चमत्कार कर पाएंगे यह तो हमें समय ही बताएगा, लेकिन एक बात बहुत साफ है कि पूंजीवाद जिस संकट में फंसा है, यह संकट आने वाले दिनों में बढ़ने जा रहा है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की, ताकि अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर पैनी और सच्ची निगाह आप तक यूं ही बेबाक ढंग से पहुंच सके। शुक्रिया।